बिस्मिल्लाहिर्णमारुहिम। मेरा नम मुहमदुसामा है है। मैथमेटिक्स के लेक्चर्ट्स का सिलसला। इस वीडियो में आप क्या सीखोगे इंट्रोड़क्शन टू मैथमेटिक्स और branches of mathematics और आखिर में जो एना interesting facts about mathematics ये तीन चीज़ें आप इस वीडियो में सीखोगे ठीक है तो हम math की definition से start करते हैं आपको math को तो math का मालूम होगा कि math जो एना science की एक branch है ठीक है तो math की math एक science की branch है आप math की definition और से देखोगे तो math की definition ये होगी abstract क्या होता है abstract कि आप boogble करोगे उसका तरजमा ये निकलेगा ये खिलासा किन तरह से numbers, quantities, and spaces अंबर्स क्या करते है अगर हम numbers को देखे हैं तो numbers क्या करते हैं ठीक है किसी भी value को count करना है, फर्स करो markers बढ़े में उनको मैंने count करना है, उनको measure करना है, तो मैं कैसे बताऊँगा, वो counting के जरीए से बताऊँगा, यानि कि numbers के जरीए से बताऊँगा, कि ये four markers हैं, ये four chairs हैं, ये four decks हैं, सही है, तो उसके बाद जो next चीज़ है, वो quantities है, quantities क्या करती हैं, quantities बताती हैं कि, जो है ना कितनी how much, यानि कि इसके मतलब ये how much, ये question का जवाब देती है how much, कितने marker हैं, कितने decks हैं, कितने जो है ना वो घर हैं, तो समझागी ये numbers और quantities, अगर quantity का, अगर मैं कहूँ के भई, फर्स करो math में आप quantity को represent करते हो, किसी भी एक alphabets के जरीए से, यानि कि x के जरीए से, सही है, तो x जो ना unknown है, यानि कि उसकी value नहीं पता, अगर उसकी value find करनी है, तो quantities के जरीए से, x alphabets आप देखते हो, algebra के section में, ठीक है, तो ये आप ब्रांचिस में पढ़ोगे, इंशालला, तो spaces, next जो तीसरी चीज़ है, वो spaces है, अगर मैं spaces की definition देखू, spaces की definition ये होगी, कि set of elements, वो element क्या है, points, ठीक है, आप points को मिला देते हो, मतलब points को मिला देते हो, एक shape बनती है, वो shape जो ये ना, वो line हो सकती है, ray हो सकती है, या line segment हो सकती है, या square हो सकता है, या circle हो सकता है, या triangle हो सकता है, या आप shapes पढ़ते हो, spaces में, यानि कि spaces की अगर मैं definition देखू, तो set of elements क्या हैं, और elements क्या है, points, तो definition को फिर एक पर पढ़ते हैं, abstract of three things, वो कौन-कौन सी हैं, numbers, quantities and spaces, numbers, quantities and spaces, थोड़े से points हैं मैंच के हावाले से, उसके बाद जो है ना, वो mathematics एक word है, वो Greek word है, Greek word है, वो कहां से आया है, मिथमा से निकला है, और उसके मतलब क्या होते हैं, मिथमा के अपने मतलब क्या हैं, वो learning है, और अगर आप Google करोगे, तो इसके मतलब एक और भी मतलब निकलेगा, science, यानि के मिथमा का खुद मतलब है, कि science, ठीक है, और अगर मैं, अगर मैं ये देखूँ, कि भई जो ना, mathematics से maths किसने, मैंथ किसने किया, तो मैंथ जो ना, इंगलेंड, अस्ट्रेलिया और आइरलेंड, जो इसे कंट्रीज ने, जो ना, वो mathematics को maths वो पढ़ते हैं, ठीक है, उन्होंने mathematics वर्ट को short कर दिया, ठीक है, उसके बाद math, United State और Canada पढ़ते हैं, ठीक है, उन्होंने mathematics के वर्ट को बिल्कुल short करके math कर दिया, United State और Canada ने, ठीक है, उसके बाद math is a universal language, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है, कि आप पाकिस्तान में जो math पढ़े हो, चार चेर, जमा हो गई, दो चेर से, तो six चेर से, यह आप जो पढ़े हो पाकिस्तान में, यह आप जाके United State में भी पढ़ोगे, तो यही चीज़ पढ़ोगे, यहनि कि यह universal language है, वहाँ जाके कोई different language नहीं होगी, वहाँ जाके कोई आप कोई different चीज़ नहीं पढ़ोगे, ठीक है, तो same, हर आप दुनिया में देखते हो, तो हर चीज़ जो यहना, वो math, math की जबान same हो, आप किसी भी country में चले जाओ, ठीक है, तरसे इसलिए इसको universal language कहते हैं, इसके बाद, जो यहना, father of mathematics कहते हैं, Archimedes को, Archimedes, जो mathematician थे, उन्हें, जो यहना, चोधा अक्टूबर को, तो यह math का थोड़ा सा, थोड़ी सी introduction थी, math का introduction था, ठीक है, इसके बाद, जो यहना, जो यहना, subject में, बहुत ज़्यादा information आ जाए, तो उसकी branches पड़ी जाती है, जो के हम, next part में, तो students आपने, जो यहना, जो metric के course के वाले से, जो branches हमने थोड़ी सी पढ़नी है, वो यू है branches, पहली branch हम जो पढ़ते हैं, उसका नाम होता है arithmetic, और arithmetic क्या करता है, arithmetic जो है ना, उसकी definition क्या है, numbers, numbers एक से लेकर, जो natural number है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, जो natural numbers हैं, उनके साथ, 4 fundamental operations लगा देने, 4 fundamental operations, operations क्या हैं, यह तो आपको पता होगा, plus, minus, multiply and divide, यह आप, जहां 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 आपको यह fundamental operations, numbers के साथ लगते होगे नजर आ रहे हैं, तो यह क्या है, यह arithmetic की एक branch है, यह math की एक branch, arithmetic हैं, तो इसमें यही काम है, अगर first करो 2 plus 2 is equal to 4, 2 multiply by 2 is equal to 4, यह 4 multiply by 2 is equal to 8, यह आप जो पढ़ रहे हो, यह arithmetic की branch है, यह यह 8 divided by 10, और 2 divided by 3, 1 divided by 2, यह आप minus कर रहे हो 10 minus 5, तो यह arithmetic की branch है, आप 4 operations को numbers के साथ लगा रहे हो, और उसको solve कर रहे हो, उसकी equations बना रहे हो, यह arithmetic है, तो algebra में आप क्या बढ़ते हो, representing numbers with alphabets, आप math और arithmetic, और algebra में एक चीज़ का फर्क देते हो, देखते हो कि algebra में आपको alphabets नज़र आ रहे होते हैं, A, B, C, D, X, Y, Z, आपको alphabets नज़र आ रहे होंगे, वो alphabets क्या होते हैं algebra में, उन्हें कहते हैं variables, उन्हें कहते हैं variables, और variables का मतलब होते हैं कि कोई न कोई यहाँ पर value आ रही है, quantity मैंने जैसे definition में बताया आपको, definition में क्या था, एक था number, abstract तीन चीज़ों का था, एक था number, quantities and spaces, अब quantity मैंने कहा था, uncountable या unknown quantity आप represent कैसे करोगे, भी alphabet आप उसकी जगा लगा सकते हैं, अगर आपको quantity वो मालूम नहीं है, ठीक है, तो algebra क्या करता है, कोई भी number हो, हर स्कूर एक activity करते हैं, वो activity क्या होती है, class में हम कहते हैं, बेटा कोई भी number सोचे है, वो number जो हो सकता है, किसी ने 5 सोचा हो, किसी ने 10 सोचा हो, किसी ने 12 सोचा हो, मैंने 11 सोचा हो, अब डिफरेंट numbers को, एक alphabet के जरी रिप्रेजेंट करने हैं, तो कैसे करेंगे, math की beauty है, वो variable के जरीए से आप करते हो, जिने हम alphabet कहते हैं, small letter में A से लेकर, Z तक, ठीक है, तो यह हो गई algebra, math की branch, अब उसके बाद, जो next branch हम पढ़ते हूं, वो हो है calculus, अब calculus क्या है, आपको यह पता है, कि दुनिया में हर चीज, जो ना वो change हो रही है, कोई बड़ा हो रहा है, कोई value, कोई quantity बड़ी हो रही है, यह चैंज तो आता जा रहा है, यानि कि अब calculus में आप math की branch, calculus में आप दो type की change आप पढ़ते हो, एक differential change होता है, और एक integral change होता है, differential change क्या होता है, फर्सक्राइब एक example ले ले लेते हैं, एक मुर्गी यह जो अंडा देती है, तो differentiate, दो change है, differential change और एक integral change, ठीक है, तो यह math की branch में आप पढ़ते हो, ठीक है, इसको हम आगे इंशालला उसको continue करेंगे, अगली वीडियोज में, geometry, geometry क्या होती है, geometry को अगर मैं, उस word को मैं तोड़ू, तो geo का मतलब आप पढ़ोगे, और metri का मतलब होता है, earth, geo, earth, और metri का मतलब मैंटरोण, अब metron का मतलब क्या है, metron, जो है ना, measurement अगर उसका मैं मिनिंग भूलू, उसका मतलब होता है, measurement, अब math की डेफिनिशन आपने पढ़ी, numbers, quantity, spaces, spaces में में मैंने समझाया, स्पेसिस क्या होते हैं एक युनिवर्सल है और सेट अफ ऐलिमेंट्स है अब पॉइंट्स को मिलाते हैं तो कोई न कोई शेप बनती है तो जुमेट्री शेप पर डिपेंड करती है यानि कि आप तीन चीजें पढ़ी अरिथमेट्रिक अलजबरा और जुमेट्री यह तीन च आने वाला है वो हमें कहेगा कभी आपने क्या करना है आपने पहले मैं आपको कॉंट्रैक्ट देने से पहले आपको मैं नक्षा बना कर दूँगा आप हमें नक्षा बना कर दें तब आपको हम कॉंट्रैक्ट देंगे तो जो हम पेपर पर नक्षा बना कर लाएंगे शेप को मैंने तोडा तो ट्राय का मतलब होता है तीन ठीक है और गोनों का मतलब होता है जैसे मैट्री इसमें ती और मैजर्मेंट तो तीन कोर्नर की मेजर्मेंट Trignometry एक फर्स करो मैं वर्ट को तोड़कर मैं उसके मिनिंग बता रहूं तो यह बन रही है यह तीन कॉर्णर की मेजरमेंट जो ना ट्रिग्णो मैट्री में अब यह मैं गोर से देखूं कि यह मैट्री तीन कॉर्णर वाली शेप हमें नजर कहा आती है एैंक हे तिनख़फंब Q ANGEL होज। भी वाली एक और वह पता है। तो यह षैप तो आगर डुफे पारे मेउट करें तो वह ट्रिक्नोमेठ्रि के सक्षन में ? लास्ट में, मैथमी त애 है। reversal के मालूं होने चाहिए है। कि अगर किसी field में आपने अपना interest build up करना है अपना interest बनाना है तो आपक उस field के subject के facts पढ़ना है इस के कुछ facts है पहला जो facts यह है है कि every odd number has in it अब first करो मैं देखता हूँ three लिखता हूँ तो । थ आच आर ए ए और 11 लिखता हूँ तो E L V E N तो अगर मैं 13 लिखता हूँ तो T H R I Double T T E N यानि कि आपको हर ओड नमबर में E Alphabet लाजमी नजर आता है यह एक जोना interesting fact हो गया महत के वाले से ओड नमबर आप कोई भी उठा के आप practice करके देख लेना आप कोई भी ओड नमबर बड़े से बड़ा नमबर आप उठा लोगे तो इसमें E Alphabet आपको लाजमी नजर आएगा तो next fact क्या है fact number 2 आप क्या करते हो आप इस 111 111 और 111 को multiply करवा देते हो same number से तो आपका answer कुछ इस तरह का बनता है जो कि बड़ा interesting है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 यानि कि यह बहुत interesting answer देता है यह only दो same numbers को multiply करवाने पर ऐसा कुछ answer नजर आता है तो next fact क्या है तो fact number 3 क्या है fact number 3 यह कि magic number 9 magic इस 9 को magic number क्यों कहते है अगर मैं 9 का table पढ़ू 9, 1 is a 9, 9, 2 is a 18, 9, 3 is a 27, 36, 45, 54 अगर मैं इसका table 90 तक 10 तक पढ़ू तो 90 आएगा आप इस table में यह तो आपने shortcut इसका table का पता होगा कि 1, 2, 3, 4 ऐसे आप sequence से लिखें फिर उसी को इल्टा आप लिखेंगे तो table आपका बनेगा लेकिन नहीं इसका fact गया है इसका fact यह कि आप 9 तो 9 है 1 और आप 1s or 10s table के 1s or 10s को आप प्लस कर दोगे 8 और प्लस 1 is 9 7 प्लस 2 is 9 6 प्लस 3 is 9 5 प्लस 4 is 9 4 प्लस 5 is 9 10 तक आप table 9 का पढ़ते हो तो आप प्लस करोगे उनके 1s or 10s को तो आपका answer भी 9 आएगा ऐसा दुनिया में कोई table ही नहीं है आप अगर table पढ़ो तो वही जो आप प्लस करवाने पे वही table जिसका 9 का table पढ़ो तो 9 प्लस करवाने पे आ रहे है तो इसलिए इसको magic number कहते है ठीक है तो fact number 4 कहा है fact number 4 यह के 100 जो आप 100 का मतलब आपको पता है कि इस तरही के का ही यह 100 को हम 100 कहते है तो लेकिन 100 actually यह क्या है हंड्रेट है अगर हंड्रेट का मतलब देखा जाए तो उसका तरज़वा किया जाए तो वह 100 नहीं है 120 है 120 है तो fact number 5 के fact number 5 यह है कि आपका जो equal sign इक्वल साइन जो है के लिए आप रिप्रेजेंट करते हो तो equal sign इन्वेंट कब हुआ था 15, 55, 57 में Robert record ने इन्वेंट किया था इस से पहले क्या होता था इस से पहले अगर किसी equation को रिप्रेजेंट करना होता था तो आप words में लिखते थे कि 7 is equal to 7 5 plus 2 is equal to 7 9 plus 3 is equal to 12 तो यह आप words में लिखते थे is equal to तो अब 15, 57 के बाद जो आप equal के sign को रिप्रेजेंट करवाया इन्वेंट करवाया Robert record ने तो fact number 6 क्या है fact number 6 यह है कि 40 40 एक ऐसा word है अगर आप मैं उसको word में देख रहा हूँ तो वो alphabetical order में alphabetical order कैसे A, B, C, D यानि कि alphabetical order में F पहले है O बाद में R फिर T फिर Y यानि कि यह alphabetical order में आपका ऐसा कोई number नहीं है जिसको आप words में लिखें और alphabetical order में हो 40 के इलावा ठीक है तो last fact क्या है last fact यह है कि fact number 7 fact number 7 क्या है 4 अब इस 4 को word में लिखते हो तो F, O, U, R 4 है अब इसके alphabet गिने तो 1, 2, 3, 4 alphabet है तो यह अब कोई और भी number उठा के देख ले 1 को हम अगर words में लिखते हैं तो O, N, E, 1 1 के एक alphabet कितने हैं 1, 2, 3 3 alphabet है और 2 के alphabet कितने हैं 3 है 3 के alphabet हैं और 4 के तो 4 ही है 4 ऐसा number है जो alphabetical अगर उसके alphabetS गिने जाएं तो वो उतने ही alphabetS हैं जितने वो खुद है यानि कि 4 ठीक है तो last fact इसका यह है last fact एक bonus fact समझ लीजिए वो यह है कि अगर आप इसका जवाब दे दें 1 plus 1 is equal to obviously हमें पता है कि 2 होता है और इस यह है जितना असान लग रहा है यह 162 पेजिस की एक किताब है Principia Mathematics Principia Mathematics you can google अब इसका 1 plus 1 का answer find करने के लिए 162 पेजिस की किताब लिखी है एक बंदे ने और उसका नाम किया है Principia Mathematics किता लुएी की की लगी की लेके लिए